डियर स्टूडेंट्स, आप लोगों का इस नए वीडियो में स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने आया हूँ कि आपके लिए एक नई गुड न्यूज आई है। नई न्यूज गुड न्यूज दोनों है, क्योंकि बोर्ड एग्जाम ने अप्लाई किया है आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, और इस रूल का आपको काफी बेनिफिट होने वाला है। सो बेसिकली बात करते हैं कि ये रूल क्या है और क्या आपके लिए गुड न्यूज आई है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं, आप लोगों को अगर याद होगा या नहीं याद होगा, नहीं याद होगा तो मैं ही बता देता हूं कि 2020 20 में, ठीक है, कब 2020 में गवर्नमेंट ने और इस एजुकेशन पॉलिसी का जो टारगेट था वो ये था कि एनी हाउ जो इंडियन एजुकेशन सिस्टम है उसको इजी करना प्लस बेटर करना। बट सिचुएशन कैसा था हम सब जानते हैं, 2020 और 21 दोनों ही सिचुएशन में, दोनों ही साल हमारा जो कंट्री था, हमारा कंट्री का पूरा वर्ल्ड जो था काफी प्रॉब्लम में प्रॉब्लम फेस किया, इसलिए ये रूल जो है ना उस टाइम पे अप्लाई नहीं हो पाया। तो गवर्नमेंट ने ये टारगेट किया था कि धीरे धीरे करके 2023 तक रूल अप्लाई करना है, और यही वजह है कि ये जो है 2020 का भले है, लेकिन अब जाके गवर्नमेंट ने इस रूल को अप्लाई किया है। अब ये रूल क्या है, क्या बात है, उसको समझते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि जो ये रूल आया है ये स्पेसिफिकली टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए, किसके लिए है? टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए, चाहे वो आप साइंस के स्टूडेंट्स हो चाहे कॉमर्स के स्टूडेंट्स हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और ये जो न्यूज आई है ये बेसिकली कल आया था शाम को, लगभग रात को आया था आठ, आठ बजे के आसपास, बारह दस दो हजार तेईस, यानी कल की डेट है। अब इसमें क्या बताया गया है, क्या किया है, तो वो मैं बता दूं आपको। जो एजुकेशन सिस्टम है वो तो वैसे ही है, लेकिन जो एग्जाम पैटर्न है, यानी कि पूरा का पूरा जो फोकस किया गया है वो किस पे किया गया है, एग्जाम पैटर्न पे किया है। और जो हमारा एग्जाम पैटर्न है उसको इन लोगों ने इजी करने की कोशिश की है, ठीक है। अब ये उसमें क्या इजी करने की कोशिश किया तो उसको मैं यहाँ पे समझाता हूँ, उसको ध्यान से सुनना। तो सबसे पहले यहाँ पे गवर्नमेंट ने क्या किया है कि अगर मैं पहले बात करता हूं जो टेंथ के स्टूडेंट्स है उनके लिए सिचुएशन क्या थी और उसको क्या चेंज करके क्या किया है। तो सबसे पहले जो पुरानी सिचुएशन है या जो प्रेजेंट में अभी थी या अभी बोल सकते अभी है, जो नेक्स्ट से चेंज होने वाला है। नेक्स्ट का मतलब ये है जो आपकी एग्जाम होने वाली है 2023 एंड 2024, यानी कि मार्च 2024 में जो आपकी एग्जाम होने वाली है, ये रूल वहां से अप्लाई होगा। चेंजेस क्या किया उसको समझ लेते हैं। सबसे पहले जो स्टार्टिंग का लास्ट टाइम का जो सिचुएशन था वो ये था कि आप लोगों को 20%, ध्यान से समझना इस बात को, आप लोगों को 20% हेतु लक्षी प्रश्न आते थे। हेतु लक्षी प्रश्न का मतलब होता है objective questions and short questions, यानी जो वन मार्क्स वाले वन लाइनर क्वेश्चंस होते हैं वो, प्लस आपके जो एमसीक्यूज होते हैं वो, इन दोनों का इंक्लूजन इस वाले पॉइंट में होता है। तो पहले ये कितना आता था, ट्वेंटी परसेंट आता था, फिर गवर्नमेंट ने इसको चेंज किया और गवर्नमेंट ने इसको चेंज करके कितना कर दिया है, राइट नाउ जो है वो थर्टी परसेंट कर दिया है। कितना परसेंट कर दिया है, थर्टी परसेंट। पहले कितना था, ट्वेंटी परसेंट था और अभी कितना हो गया, थर्टी परसेंट। इसका मतलब ये हुआ कि जैसा कि आप लोगों को पता है, जो बोर्ड की एग्जाम होती है क्लास टेंथ की, टोटल हंड्रेड मार्क्स की होती है, बट उसमें से जो ट्वेंटी मार्क्स होते हैं वो स्कूल की तरफ से होते हैं, बाकी के जो आपके एटी मार्क्स होते हैं वो बोर्ड की तरफ से होते हैं। अब इस एटी मार्क्स में से एटी मार्क्स का थर्टी परसेंट कर दो, इसका मतलब ये हो गया कि ऑलमोस्ट ट्वेंटी फोर मार्क्स, जो ट्वेंटी फोर मार्क्स का PAPER PATTERN है वो अब आपका हो गया एमसीक्यू प्लस वन मार्क्स, यानी इसको क्या कर दिया, इजी कर दिया। अब इसमें आपको बहुत सारे बेनिफिट हो जाएंगे। ये आप समझ के चलो कि जो आपके ट्वेंटी फोर मार्क्स है आपको ये फ्री फंड के मिल जाएंगे। हाँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपको इसमें मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, वो करनी पड़ेगी और मैं अभी आपको वो समझाऊंगा क्या कैसा है, वो आप देखते रहो पहले, फिर समझ में आएगा आपको। उसके बाद बाकी के जो बचे पेपर, वो जो एटी परसेंट आपका थियोरी बेस्ड पेपर था, यानी वर्णात्मक था, जिसको बोलते हैं कि थियोरी बेस्ड पेपर यानी लॉन्ग क्वेश्चंस होते हैं जिसको लिखना पड़ता है, वो उसको करके यहाँ पे कर दिया सेवेंटी परसेंट। अब इसको सेवेंटी परसेंट कर दिया, इसका मतलब क्या हुआ, एटी का सेवेंटी परसेंट करते हो तो इसका मतलब हो गया फिफ्टी सिक्स मार्क्स। तो देखो यहाँ पे लिखा भी है फिफ्टी सिक्स गुणा तमाम प्रश्नों में जनरल विकल्प। अच्छा, अभी क्वेश्चन है सर ये जनरल विकल्प क्या है, वो समझ लो। जनरल विकल्प क्या है, इससे पहले वर्णात्मक प्रश्नों में विकल्पों प्रकार जो था वो कैसा था, थोड़ा सा चेंज था। चेंज का कैसा था, आंतरिक विकल्प थे। अब क्वेश्चन ये है सर ये आंतरिक विकल्प क्या होता था, तो आंतरिक विकल्प की अगर मैं बात करूं, अगर आप लोगों ने कभी पेपर देखा होगा, वैसे देखा ही होगा, मैं ये एज्यूम करके चल रहा हूं क्योंकि चार महीने हो गए स्कूल खुले, तो डेफिनेटली आपने पेपर जरूर देखा होगा। तो उसमें पता है कैसा होता था, जैसे मान लो अगर, अगर मैं बात करता हूँ सेक्शन सी की, तो सेक्शन सी में एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, उसके बाद ट्वेंटी टू है, उसके बाद यहाँ पे क्या होता था फिर और करके एक और क्वेश्चन होता था ट्वेंटी टू में। इट मीन्स कि इन दोनों क्वेश्चन में से किसी एक क्वेश्चन को सॉल्व करना होता था। ये था आंतरिक विकल्प। अभी क्या कर दिया, अभी ऐसा कर दिया है कि जैसे तीन क्वेश्चन है ना, लाइक twenty one, twenty two and twenty three, तो यहां पे ऐसा बोल देगा एनी टू, क्या बोल देगा, एनी टू विकल्प, तुम चाहे ये करो, चाहे ये करो, चाहे ये करो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, आप अपनी मर्जी से क्वेश्चन को चूज कर सकते हो। ये कर दिया आपके टेंथ के लिए। तो अगर मुझे बताना कि ये, ये जो रूल अप्लाई किया है, आपको ये रूल जो है आपके लिए बेनिफिशियल है या नहीं है, आपको रूल अच्छा लगा या नहीं लगा, इसका जवाब जरूर देना। ये टेंथ के स्टूडेंट से क्वेश्चन है कि आपको क्या लग रहा है कि आपके लिए अच्छा हुआ या नहीं हुआ, जरूर बताना। अब बात करते हैं ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स। बेसिकली मैं बात करता हूं सबसे पहले कॉमर्स स्टूडेंट्स के लिए। तो कॉमर्स स्टूडेंट्स के लिए क्या हुआ है वो समझ लो। तो कॉमर्स स्टूडेंट्स का जो, अ, सिचुएशन था पहले वो ट्वेंटी परसेंट था। ट्वेंटी परसेंट का मतलब ये हुआ कि जो वन मार्क्स के क्वेश्चन थे प्लस जो एमसीक्यूज थे, दोनों मिला के कितना था, ट्वेंटी। ये थोड़ा सा टेक्निकल एरर है, ठीक है, एमसीक्यूज थे और वन मार्क्स के क्वेश्चन थे, दोनों मिला के कितना था? ट्वेंटी परसेंट था। अब इसको चेंज करके कितना कर दिया है? थर्टी परसेंट कर दिया। इसका मतलब ये हुआ कि आपके जो थर्टी मार्क्स हैं, ठीक है, अब ध्यान से सुनना, जो थर्टी मार्क्स है बेसिकली वो कैसा होने वाला है, जो थर्टी मार्क्स है वो आपका हो जाएगा एमसीक्यू और sorry MCQ plus one marks, not और प्लस वन मार्क्स, यानी कि पास होने के जो चांसेस हैं वो ज्यादा हो गए। और गवर्नमेंट का टारगेट भी यही था कि जो एजुकेशन है वो इस तरीके से कर देना कि हर स्टूडेंट अपने आप को इतना काबिल समझे कि यस आई कैन डू. उसका सबसे बड़ा रीजन है गवर्नमेंट ने देखो यहाँ पे एक बात लिखी हुई है, यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है कि બોર્ડની પરીક્ષાઓને પણ સરળ। पहला तो काम मैंने यही कहा ना कि उनका टारगेट एजुकेशन को सरल करना नहीं है, उनका टारगेट है कि भाई एग्जाम्स जो होती है ना उस एग्जाम पैटर्न को सरल करना है, जिससे क्या होगा, सरल शब्दों में कहे तो कि जो परीक्षाएं होती है, देखो सरल सॉरी सरल અર્થમાં કે परीक्षाओं कोचिंग के ગોખવાને बदले, अब देखो यहाँ पे लिखा है ना कि बच्चे रट्टा मारे, कोचिंग जो जाने का टेंशन होता है, ये सारी चीजों के बदले वो अपनी क्षमता पे ज्यादा फोकस करे और उससे क्या होगा, <coughs> सॉरी परीक्षा कर से, मतलब ये हो गया कि अब आपके टैलेंट पे होगा। अब बोलेगा सर एमसीक्यूज कर दिया उसमें टैलेंट कहाँ? मैं आपको बता दूं जब एमसीक्यूज आते हैं ना तो एमसीक्यूज में आपको रीड ज्यादा करना पड़ेगा, क्योंकि आपके बुक में तो दस एमसीक्यूज भी नहीं है गिन के, आपके किसी भी चैप्टर में दस एमसीक्यूज भी नहीं। अगर आप चेक करने जाओगे account, states, eco, OC, SP जो भी सब्जेक्ट है आपके, तो आपके बुक के पीछे जो एक्सरसाइज में दस एमसीक्यूज भी नहीं है। इसका मतलब वो जो एमसीक्यूज आने वाले वो कहाँ से आएगा, वो आपके बी जो बुक्स है उसके बीच बीच में से क्वेश्चंस पूछेंगे। तो कहीं ना कहीं ये हुआ कि आपको रीडिंग ज्यादा करनी पड़ेगी। ये अच्छा भी है और अब मेहनत जो करते हैं स्टूडेंट्स उनके लिए तो बहुत अच्छा है, यानी ये जो देखा जाएगा तो कहीं ना कहीं आपको ज्यादा बेनिफिट होगा और इजीली मार्क्स मिलेंगे, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट मार्क्स मिलने के चांसेस होंगे। इस चीज का ध्यान रखना। और ये मुझे जरूर बताना कि जो ये ऑप्शन लाया थर्टी मार्क्स का, ये आपके लिए कैसा ऑप्शन है, आपको अच्छा है, आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, वो जरूर शेयर करना। उसके बाद बाकी के पैटर्न की बात करते हैं तो जो एटी परसेंट पैटर्न था, ठीक है, जो एटी परसेंट पेपर था राइटिंग सेक्शन वाला, यानी कि पूरा लिखना होता था, उसको कट करके कितना कर दिया, सेवेंटी परसेंट कर दिया है। और सेवेंटी परसेंट का मतलब कितने हो जाएंगे, ये सेवेंटी मार्क्स हो जाएगा, क्योंकि जो आपकी एग्जाम होती है वो कितने मार्क्स की होती है, सेवेंटी मार्क्स की होती है, ठीक है, इसलिए आपका हो जाएगा यहाँ पे सेवेंटी मार्क्स। और यहाँ पे वही बात बोल दिया कि तमाम प्रश्नों में जनरल विकल्प रहे से, तमाम प्रश्नों में जनरल विकल्प रहने का मतलब यही है कि आपको ऐसे ही मेंशन होगा लाइक twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, ऐसे चार क्वेश्चन मेंशन होंगे और बोल देगा भाई एनी टू सॉल्व करो। तो ये ज्यादा बेनिफिट हो गया है, कहीं ना कहीं इसका आपको काफी बेनिफिट मिलेगा। अगर आप कुछ चैप्टर्स पे, स्पेसिफिक चैप्टर्स पे अच्छे से फोकस करते हो तो भी आपका एग्जाम जो है आसानी से क्लियर हो जाएगा, प्लस आपके मार्क्स भी बहुत अच्छे आएंगे, क्योंकि कुछ चैप्टर्स तो ऑप्शन में ही निकल जाएंगे। तो ये आपके लिए ज्यादा अच्छा हुआ। ये मैं, मुझे जो लगता है पर्सनली, ये वाला जो ऑप्शन है ये काफी अच्छा ऑप्शन है। इसमें क्या होता है कई बार है ना कुछ चैप्टर्स जो डिफिकल्ट होते हैं हम आप उनको इग्नोर भी कर सकते हैं, तो इसके बारे में अपना व्यू जरूर देना। ये बात करते हैं साइंस स्टूडेंट्स के लिए। तो साइंस स्टूडेंट्स की अगर मैं बात करता हूँ ठीक है, तो साइंस स्टूडेंट्स के लिए क्या हुआ है, पहले तो उनका 50% जो एमसीक्यूज था और 50% रिटर्न वाला था, तो बस सेम टू सेम वही अब भी है, 50% MCQ with sorry OMR और बाकी का 50% राइटिंग ऑप्शन है। बस इनके में एक ही चेंज हुआ है और वो ये है कि जो पहले आंतरिक विकल्प था, मतलब 22 है, उसके ऑप्शन में एक 22 होगा, बट अभी कैसा कर दिया है, आपके पास है ना ऑप्शंस रहेंगे लाइक 21, 22, 23, आपको इसमें से कोई दो क्वेश्चन सॉल्व करना है, तो ये एक एक्स्ट्रा ऑप्शन मिल गया। बाकी आपके PAPER PATTERN में ज्यादा चेंज नहीं हुआ है। ये स्पेसिफिकली जो चेंजेस हुआ है ये टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के साथ हुआ है, यानी कॉमर्स वाले, नॉट साइंस। साइंस वालों को तो पहले भी ऐसा ही था और अब भी ऐसा ही है, बस ये एक एक्स्ट्रा पैटर्न चेंज हुआ है। क्लियर है? तो ये था गवर्नमेंट की तरफ से आपके लिए दिवाली का तोहफा। इसके साथ एक और खुशखबरी है, और खुशखबरी ये जो फिलहाल दूसरी वाली जो खुशखबरी है, ये खुशखबरी तो आप ऐसे समझो कि इसको करीबन 10 से 12 साल से इसकी तैयारी चल रही थी, लेकिन कहीं ना कहीं गवर्नमेंट कभी इस पर डिस्कस ही नहीं कर रही थी। और वो खुशखबरी ये है, या मैं ये बात करूँ कि वो बात ये है कि आप लोगों को पता होगा कि जैसे जो बच्चे एग्जाम देते हैं बट एनी सिचुएशन के कारण भाई अब कुछ भी हो सकता है, ऐसा नहीं है। जैसे जो टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स होते हैं, अगर पहले रूल कैसा था कि अगर आप टेंथ के स्टूडेंट्स हो और अगर आप दो सब्जेक्ट में फेल हो, ठीक है, तो आप एग्जाम दे सकते हो। और ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए था कि अगर आप एक सब्जेक्ट में फेल हो तो आप एग्जाम दे सकते हो। गवर्नमेंट ने इस पैटर्न को चेंज किया और पैटर्न को चेंज करके ये कहा कि भाई दो सब्जेक्ट नहीं, अब आपके पास एक नया ऑप्शन होगा और वो ऑप्शन होगा तीन सब्जेक्ट का। और ट्वेल्थ वालों को बोला भाई एक सब्जेक्ट नहीं, आपके पास नया ऑप्शन होगा और ऑप्शन होगा दो सब्जेक्ट का। तो कहीं ना कहीं मेरे हिसाब से ये वाला जो चेंज हुआ है ये काफी बेनिफिशियल चेंजेस है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है स्टूडेंट्स एक मार्क्स से कहीं ना कहीं फेल हो जाते हैं, तो उनके लिए एक साल वेट करना पड़ता है, स्पेसिफिकली कॉमर्स स्टूडेंट्स को एक मार्क्स की वजह से उनको एक साल वेट करना पड़ता था। तो अब ये बेनिफिशियल है कि अगर आप गलती से कुछ ऐसा हो भी जाता है तो दो सब्जेक्ट के लिए आप दोबारा एग्जाम दे सकते हो जुलाई में, और आप उसी साल अपना ट्वेल्थ जो है वो क्लियर कर सकते हो और अपना टेंथ भी क्लियर कर सकते हो। ठीक है, तो ये है पूरा का पूरा जो न्यू पैटर्न आया, न्यू एजुकेशन पॉलिसी, तो गवर्नमेंट ने अप्लाई किया है। आई होप कि आपको ये इन्फॉर्मेशन आपके काम आएगी और इसी तरीके इसी इन्फॉर्मेशन का यूज करके अभी आपको प्रिपरेशन आपका स्टार्ट कर देना। हाँ, और एक बात कि जो PAPER PATTERN होने वाला है कैसा क्या होगा, पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन जो है वो धीरे धीरे गवर्नमेंट अभी प्रोवाइड करेगी। अभी क्लियरली बोला है कि जो मार्क्स मार्किंग का सिस्टम होगा, नमूना पेपर होगा, वो धीरे धीरे प्रोवाइड करेगी। तो जैसे जैसे इन्फॉर्मेशन मेरे पास आएगी मैं आपको पास ऑन करते जाऊँगा। ठीक है, काफी दिनों बाद ये वीडियो बनाई, तो आई होप कि आपको ये सारी चीजें पसंद आएगी। वीडियो को शेयर जरूर करना, लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ अपने दोस्तों से शेयर तो कर ही देना। चैनल पे पहली बार आया तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। ठीक है, तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much and have a good day.